सो हेलो, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल दोस्तों। और आज इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ। वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि इसमें काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाले वीडियो में, और हर एक पॉइंट पे एक नई इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। और strandhogg vulnerability के बारे में हम बात करने वाले हैं जो एंड्रॉयड में काफ़ी ज़्यादा अभी एक पॉपुलर बग का अभी आप देख रहे होंगे न्यूज़ वगैरह में, या फिर स्टेट home ministry ने भी इस पर एडवाइजरी जारी की है इंडिया के सभी स्टेट्स को कि आपके इस बग के कारण आपके एंड्रॉयड फ़ोन पे अटैकर पूरा कंट्रोल कर सकता है। तो क्या है ये strandhogg vulnerability, किस तरीके से आपके एंड्रॉयड पे अटैक कर सकता है, क्या इससे बचने का कोई तरीका है, आज हम इस वीडियो में यही सब कुछ जानेंगे। और ऐसी जानकारी, इतनी ज़्यादा जो जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ, आपको शायद ही अभी तक इस टॉपिक पे मिला होगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, चाहे वीडियो थोड़ी लंबी भी हो चलेगा। तो यहाँ पे गाइस चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं strandhogg vulnerability की पूरी detail case study. So guys, strandhogg vulnerability जो है ये शुरुआत इसकी हुई दो हज़ार पंद्रह में, जब पेंसिल्वेनिया स्टेट यूनिवर्सिटी के कुछ रिसर्चर्स ने फाइंड आउट किया एक रिसर्च में कि एंड्रॉयड में एक वल्नरेबिलिटी है जो एंड्रॉयड के लेटेस्ट वर्जन को भी अफेक्ट करती है उस टाइम तक के। और ये जो वल्नरेबिलिटी है एंड्रॉयड के मल्टीटास्किंग फीचर में है, और इसका इस्तेमाल करके जो अटैकर्स हैं वो टास्क हाईजैकिंग जो मैलवेयर्स हैं, ऐसे मैलवेयर्स को एक्टिवेट कर सकते हैं जो मल्टीटास्क को हाईजैक कर ले या टास्क को हाईजैक हाईजैक कर ले एंड्रॉयड के इस फंक्शनैलिटी को, और अपने तरीके से जो भी टास्क चाहे वो एग्जीक्यूट करा दे, और वो टास्क एक मलिशियस टास्क भी हो सकता है। बेसिकली ये जो strandhogg vulnerability है सिर्फ एक बग है, वल्नरेबिलिटी है, ये कोई खुद में एक मैलवेयर या वायरस या ट्रोजन नहीं है जो ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो जाएगा और विक्टिम के फोन को हैक कर लेगा, बल्कि इस बग को एक्सप्लॉइट करना पड़ता है एक रियल लाइफ मैलवेयर के थ्रू। अब गाइज यहाँ पे इसी केस स्टडी को, इसी स्टडी को, रिसर्च को प्रोमोन नाम की एक नॉर्वे में एक कंपनी है जो in app protection in app protections जो होते हैं एप्लीकेशन के प्रोटेक्शंस के लिए स्पेशलाइज्ड है, उन्होंने इस पे रिसर्च शुरू किया। और प्रोमोन के कुछ सिक्योरिटी रिसर्चर्स ने पाया कि ये जो वल्नरेबिलिटी है जिसको उन्होंने नाम दिया strandhogg, ये एक रियल लाइफ मैलवेयर को अलाउ करता है कि आपके फ़ोन पे जो भी ऐप्स इंस्टॉल्ड है, जो जेन्युइन ऐप्स है जैसे फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, उनका एक क्लोन ऐप तैयार कर देगा जो बिल्कुल हूबहू उसी टाइप का दिखेगा, और उसके बाद यूजर्स से जो है वो अनऑथेंटिकेटेड परमिशन ले लेगा और यूजर्स के ना चाहते हुए भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो उनको टारगेट करके और उनके एंड्रॉयड फ़ोन में वो एग्जीक्यूट करने लगेगा। तो ये काफ़ी डेंजरस हो सकती है। क्यों? क्योंकि इसका इम्पैक्ट अभी हम देखेंगे कि ये अभी तक का जो लेटेस्ट एंड्रॉयड वर्जन हमारा एंड्रॉयड टेन जो मार्केट में अभी फ्लोरिश कर रहा है, आ चुका है, वो सबको अफेक्ट करता है। यहाँ तक कि गूगल के प्ले स्टोर में टॉप पाँच सौ जो मोस्ट पॉपुलर एप्लीकेशंस है वो सब इसके चपेट में है। रियल लाइफ मैलवेयर जो है वो इसको एक्सप्लॉयट करता है, तब जाके ये बग एक्सप्लॉयट होती है और उसके बाद इस पे अटैक्स अटैकर इसका यूज करके कर सकते हैं। उसके बाद जो छत्तीस मैलिशियस ऐप्स हैं, ठीक है, वो फाइंड आउट किए गए हैं गूगल के द्वारा। ऐसे छत्तीस मैलिशियस ऐप जिनको मिलियंस ऑफ डाउनलोड्स थे प्ले स्टोर के थ्रू, उनको फाइंड आउट किया गया है गूगल के द्वारा, जिसे ड्रॉपर ऐप्स भी बोलते हैं। तो फिलहाल ड्रॉपर ऐप्स के बारे में बात करते हैं क्या होगा। तो ड्रॉपर ऐप्स को आइडेंटिफाई किया गया है और उन ड्रॉपर ऐप्स को गूगल प्ले स्टोर से हटा दिया गया है। और ये वल्नरेबिलिटी की सबसे बड़ी खासियत है कि ये विदाउट रूटेड फ़ोन पे भी काम करता है, यानी आपके फ़ोन को रूट हो ना हो उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपके फुल फ़ोन पे कंट्रोल हो जाएगा। सो गाइज, अब बात करते हैं कि अगर इस बग को हैकर्स ने एक्सप्लॉइट कर दिया, मैं बार बार बोल रहा हूँ ये एक बग है, ये एक मैलवेयर ट्रोजन नहीं है जो ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट होगा, इसे एक्सप्लॉइट करना पड़ेगा एक रियल लाइफ मैलवेयर के थ्रू। यानी अगर आपका एक मैलवेयर है, आपने उसको इस तरह से कोड किया है जो इस बग को एक्सप्लॉइट कर सके, तो उसके बाद एक्सप्लॉइट करने के बाद हैकर्स क्या क्या कर सकते हैं आपके फ़ोन से। तो आपके फ़ोन के माइक्रोफोन पे अटैक कर सकते हैं, माइक्रोफोन को कंट्रोल कर सकते हैं, आपके फ़ोन से कैमरा से फोटोज़ ले सकते हैं, आपके एस एम एस को रीड कर सकते हैं, इवन सेंड कर सकते हैं, आपके फ़ोन कॉन्वर्सेशन को सुन सकते हैं और फ़ोन कॉन्वर्सेशन को रिकॉर्ड कर सकते हैं, आपके लिए फिशिंग पेज बना सकते हैं, जैसे फेसबुक ऐप खोला और फिशिंग पेज आ गई, आपके जितने प्राइवेट फोटोज हैं जो भी हैं सबको देख सकते हैं, आपकी लोकेशन जी पी एस इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं, आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट देख सकते हैं और फोन के लॉग्स भी देख सकते हैं। आप सोच सकते हैं इवन ये इसका मतलब ये हुआ कि आपका टू स्टेप वेरिफिकेशन जो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन होता है वो भी यहाँ बाईपास हो जाता है। आप कोई भी ऐसा एप्लीकेशन, कोई भी ऐसा वेब एप्लीकेशन यूज़ करें जैसे जीमेल, फेसबुक, ट्विटर, कुछ भी, इसमें अगर आपने टू स्टेप वेरिफिकेशन लगाया भी है वहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड करके, या फिर अगर आपका पासवर्ड नोन भी है तो आपका अगर एस एम एस आता है टू टू एफ ए का, उसको वो पढ़ के और आपके अकाउंट में लॉगिन इजीली कर सकते हैं। ये काफ़ी डेंजरस हो सकता है। अब गाइज ये जो अटैकर्स हैं ये डेंजरस परमिशन हार्वेस्टिंग, ये एक टर्म है जिसका मतलब होता है कि आपके परमिशंस को, जो आप परमिशंस देते हो उसके थ्रू ये आपके फ़ोन पे पूरा कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे फिगर में आप देख रहे होंगे कैसे ये पॉसिबल है। तो ये क्या करते हैं कि एक जेन्युइन ऐप की तरह ही एक ऐप बना लेते हैं, एकदम सेम टू सेम हूबहू वैसे ही क्लोन कर देते हैं। जैसे कि मान लो आपका मैसेज का एक आइकन होता है आपके फ़ोन में, जो टेक्स्ट मैसेज आप जहां से रीड और सेंड करते हैं, वैसे ही सेम आइकन ये क्रिएट कर देगा आपके आपकी स्क्रीन पे। और जब आप मैसेज जो आइकन है, जो आपका सेम आइकन है, जो फेक आइकन होगा, उस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, ठीक है, अगर आप उसको नहीं देख पाते हैं, आप अगर इस फेक आइकन को देखते हैं तो आप उस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। अब ये मैलवेयर क्या करेगा कि आपके ओरिजिनल आइकन के जगह पे ये अपने फेक आइकन को यहाँ पे शो कर देगा आपको, ठीक है, और उसको वो हाइड कर देता है, उसको वो रिमूव कर देगा एक तरह से, आप अभी फिलहाल के लिए ये मान सकते हैं। और जैसे ही फेक आइकन पे आप क्लिक करेंगे, ये आपसे एक परमिशन मांगेगा कि क्या आप अलाउ करना चाहते हैं इसमें सेंड करना या जो भी है अलाउ करना चाहते हैं इसको आप, या फिर जनरली कोई भी पर्सन एंड्रॉयड में जब उसको परमिशन मिलती है, ऐसी कुछ पूछा जाता है तो उसको अलाउ ही कर देता है। अलाउ करते ही क्या होता है, जो विक्टिम होता है जिस पर अटैक होने वाला है, वो बिना अपने कंसेंट के क्या करता है, परमिशन खुद ही अटैकर को दे रहा है कि आओ भाई हमें हैक कर लो, हमारे एस एम एस को रीड कर लो, एस एम एस को सेंड कर लो। इस तरीके से क्या होता है कि वो एस एम एस जो एप्लीकेशन को जो परमिशन एस एम एस वाली होती है वो तो अटैकर को मिल जाता है, और वहां पे जो ऐप ओपन होती है वो ओरिजिनल ऐप ही ओपन होती है। <laughs> मतलब आपके मतलब आपको समझ में यहाँ पे आ रहा होगा कि विक्टिम जैसे ही परमिशन दे देता है तो विक्टिम को रीडायरेक्ट कर दिया जाता है ओरिजिनल ऐप पे, यानी कि वो फेक ऐप पे नहीं रहता, वहां पे बस एक आइकन उसको दिखती है, बस एक फेक आइकन दिखता है, उसका जैसे वो क्लिक करता है परमिशन देता है, वो ओरिजिनल आइकन पे ओरिजिनल ऐप पे रीडायरेक्ट होता है। यहाँ से विक्टिम को कभी जिंदगी में पता नहीं चलने वाला है कि वो एक्चुअली में उसके साथ हुआ क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे ये फेक जो होता है आपका परमिशन वो आप अलाउ करोगे और रियल परमिशन वहां दोगे और आपके अटैकर जो है आपके फ़ोन पे आपके एस एम एस पे कंट्रोल कर लेगा, जिसको हम परमिशन हार्वेस्टिंग बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे गाइज यहाँ पे अटैकर जो है वो इस तरह से अटैक को डिजाइन करेगा ताकि आपकी परमिशन जो परमिशन वो रिक्वेस्ट करेगा वो लगे एकदम से जेन्युइन है, और आपको रिडायरेक्ट जो करता है तो उससे ये लगता है कि आप एकदम से एकदम से मतलब कि आप उसको आपको शक नहीं होगा उस पर और आराम से आप उस पर चले जाओगे और आपको बैकग्राउंड में क्या हो रहा है इसका पता भी नहीं चलेगा। इसके साथ ही इस बग का इस्तेमाल करके अटैकर फिशिंग अटैक कर सकता है, जैसे कि अटैकर ने एक फेसबुक का ऐप का एक आइकन बना दिया, ठीक है, जो कि एकदम बिल्कुल भी फेक आइकन होगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो मलिशियस पेज होगा वो क्या होगा कि एक फिशिंग का पेज होगा। अटैकर क्या करेगा, जो इस बग के कारण अटैकर ने क्या करेगा, अटैकर एक मलिशियस लॉगिन पेज लॉन्च कर देगा जो कि विक्टिम के स्क्रीन पे दिखाएगा कि फेसबुक का लॉगिन करना है। अब जैसे ही वो फेसबुक का लॉगिन करता है वो रिडायरेक्ट हो जाएगा ओरिजिनल ऐप पे और लॉगिन भी हो जाएगा, ठीक है, और सब कुछ ओके, सब कुछ सही। और उसके साथ ही उसका यूजर नेम और पासवर्ड कहाँ चला जाएगा, वो चला जाएगा अटैकर के पास। और यूजर नेम पासवर्ड जैसे अटैकर के पास गया वो आपके फेसबुक में लॉगिन कर पाएगा, एस एम एस की परमिशन है ही, तो आपके टू एफ ए का भी कोई फायदा यहाँ पे नहीं है। सो गाइस इस तरीके से फिशिंग अटैक जो है अटैकर लॉन्च कर सकता है। अब मैं इस बग के बारे में थोड़ा डिटेल में बताने वाला हूँ। strandhogg क्या है एक्चुअली में, ये ऐसा बग है जिसको रूटेड होने की भी जरूरत नहीं है फोन को, और ये बग पूरी तरीके से फोन को कंट्रोल कर लेता है। ये वो ऐसा क्यों कर पाता है, क्योंकि एंड्रॉयड एक मल्टीटास्किंग डिवाइस है और उसके अंदर में एक एंड्रॉयड का कंट्रोल सेटिंग होता है टास्क एफिनिटी। तो यहाँ पे जो वो बग है उसके थ्रू अटैकर इस टास्क एफिनिटी की वैल्यू वन या वन से ज्यादा कर देता है, जिसके कारण कोई भी फेक ऐप, कोई भी फेक मैलवेयर जो होता है वो किसी भी दूसरे एंड्रॉयड के ओरिजिनल यूनिक ओरिजिनल जो रियल ऐप्स होते हैं, जो रियल ऐप्स हमारे में इंस्टॉल हो जाए इंस्टाग्राम, फेसबुक, उसका एक फेक आइकन क्रिएट कर सकता है, एक फेक क्लोन आइकन क्रिएट करके आपके सामने ला सकता है और पिछले वाले जो जो आपका ओरिजिनल आइकन है उसको वो हाइड कर सकता है टेम्पोररली, ठीक है। अब जैसे ही वो हाइड कर देगा आपके पास दिखेगा एक फेक आइकन, आप उस पर जैसे ही क्लिक करोगे, let suppose Facebook, आपके पास एक फिशिंग पेज आएगी, फेसबुक लॉगिन डालोगे और आपका पासवर्ड लॉगिन उसके अटैकर के पास गया। या फिर अगर इंस्टाग्राम है, आप टू एफ ए डाले हो, जैसे ही आप करोगे टू एफ ए वहां पे, जैसे आप लॉगिन के लिए वहां पे टू एफ ए के लिए कोड मंगाओगे, आपका S M S already permission दिया हुआ है, आपके टू एफ ए का कोड उसके पास चला जाएगा, वो रीड कर सकता है या फिर पासवर्ड रीसेट करके आपकी पूरे अकाउंट को टेक ओवर कर सकता है। अब गाइस इसका जो टेस्ट है वो प्रोमोन के रिसर्चर्स ने रियल लाइफ मैलवेयर का यूज करके किया था और ये पाया कि जितने भी पाँच सौ टॉप मोस्ट पॉपुलर ऐप्स हैं उन सब पे ये रिस्क है और वो सब इससे अफेक्टेड हैं, उन सबको ये क्लोन करके और उन सबको अफेक्ट कर सकता है। तो बेसिकली वो ऐप्स जो रियल लाइफ मैलवेयर ऐप्स होते हैं वो प्ले स्टोर पे नॉर्मली आपको नहीं मिलेंगे, बट वो ड्रॉपर ऐप्स कहलाते हैं। ड्रॉपर ऐप्स वो होते हैं या फिर होस्टाइल डाउनलोडर्स वो होते हैं। जैसे आप कोई मान लो किसी other third party app website से आप कोई ए पी के डाउनलोड करते हो, हो सकता है वो ड्रॉपर ऐप्स हो और हो सकता है नहीं भी हो, ठीक है। अब मैं इसका एग्जाम्पल देता हूं आपको। देखिए ये है प्ले स्टोर, मैं यहाँ पे अभी एग्जांपल दे रहा हूँ, जरूरी नहीं है कि ड्रॉपर ऐप्स हो। यहाँ पे जैसे ही बहुत लोग होते हैं प्ले स्टोर पे मान लो पी डी एफ रीडर इंस्टॉल करना है तो पी डी एफ रीडर सर्च मार के और यहाँ पे उसके सर्च रिजल्ट्स आते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक एडोब एक्रोबैट रीडर है जो एक जेन्युइन डेवलपर की तरफ से, एडोब की तरफ से, काफी लोग जानते हैं इसके बारे में, हालांकि बैकग्राउंड में क्या करता है किसी को नहीं पता, भरोसा तो कुछ नहीं कर सकते, but still we have to believe कि एक ऐप पे कि ये जेन्युइन है, ठीक है। इसके अलावा आपको बहुत सारे और ऐप्स मिलते हैं, जैसे ये पी डी एफ रीडर है, यहाँ पे पी डी एफ रीडर व्यूअर है, P D F reader, P D F reader, ये सारे अलग अलग डेवलपर्स के द्वारा ये ऐप्स दिए गए हैं। इनमें से हो सकता है कोई ऐप ड्रॉपर हो, यानी इसके अंदर एक मैलवेयर हो जो मैलवेयर इस बग को ट्रिगर करता है, एक्सप्लॉइट करके आपके फोन पे कंट्रोल कर सकता है, आपके सारे डेटा को चुरा सकता है, चाहे वो आपका कॉल लॉग हो, कॉन्टैक्ट्स हो, फोटोज हो, वीडियोज हो, कुछ भी। तो यहाँ पे भरोसा नहीं किया जा सकता, इसलिए हमेशा एक ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म से ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना चाहिए। हमेशा अननोन सोर्सेज से एप्लीकेशन इंस्टॉल करने से बचना चाहिए और उन्हीं एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना चाहिए जो एक बहुत ही बड़े, आप बोल सकते हैं बहुत ही बड़े डेवलपर या फिर एक जेन्युइन डेवलपर की तरफ से प्ले स्टोर पे अवेलेबल हो। सो गाइस आपको पता चल गया होगा कि ड्रॉपर ऐप्स क्या है। बेसिकली आपके प्ले स्टोर पे काफ़ी सारे ऐप्स होते हैं जो दूसरे जेन्युइन ऐप्स के आ, को एक तरह से आप बोल सकते हैं कि वो जेन्युइन ऐप्स को फॉलो अप करके और उसी तरीके के खुद को डुप्लीकेट एक ऐप बनाते हैं। आपको पता ही नहीं चलेगा कि जेन्युइन ऐप कौन सा है। जैसे अभी हाल ही में एक न्यूज आई थी कैम स्कैनर पी डी एफ reader को लेके, जिसमें कैम स्कैनर के अंदर ऐसा एक मॉड्यूल पाया गया था जो यूजर के डेटा को इन जो बिना उनके कंसेंट के चुरा रही थी और एक सर्वर पे अपलोड कर रही थी। तो इस तरीके से बहुत सारे ड्रॉपर ऐप्स हो सकते हैं जो रियल ऐप्स का क्लोन करके अपने आप को प्ले स्टोर पे पब्लिश करवा लेते हैं। इवन प्ले प्रोटेक्ट भी उनको बाईपास कर देते हैं और वो उनको डिटेक्ट नहीं कर पाते हैं, और बाद में जब आप उसको डाउनलोड कर लेते हैं तो फर्दर वो अंदर से और भी ऐसे ऐप्स को डाउनलोड आपके फोन में इंस्टॉल कर देते हैं जो आपके डेटा को चुरा सकते हैं। तो बेसिकली ये होते हैं ड्रॉपर ऐप्स। अब यहाँ पे आपके मन में सवाल उठता होगा कि क्या इसका कोई सॉल्यूशन है? तो गाइज इसका कोई इफेक्टिव सॉल्यूशन अभी तक नहीं है, ना ही इसके लिए कोई पैच गूगल ने अभी तक जो है वो जारी किया है। अभी तक एंड्रॉयड वर्जन टेन तक को ये अफेक्ट करता है, Android six to Android ten, क्योंकि एंड्रॉयड सिक्स के बाद से ही मल्टीटास्किंग फीचर एंड्रॉयड में इंट्रोड्यूस की गई थी। तो एंड्रॉयड सिक्स के पहले के अगर एंड्रॉयड वर्जन आप यूज करते हैं, जो I don't think कि आप करते होंगे, तो आप इस बग से बिल्कुल सेफ हैं, बट उसके बाद अगर करते हैं तो आप इस बग से अफेक्टेड हैं, ठीक है। और ये जो क्या करता है, जैसे मान लो आप इस बग का पता कैसे कर सकते हो, let suppose आपको कुछ कुछ वहां पे आपके फोन में अगर कुछ ऐसी चीजें आपको शो हो रही हैं जो आपको थोड़ा अटपटा लग रहा है, थोड़ा ऐसा लग रहा है कि भाई ये क्या हो रहा है, तो आप हो सकता है इस बग के चपेट में, इस वल्नरेबिलिटी के चपेट में आ गए हों। अटैकर कोई मैलवेयर का यूज करके आपके डिवाइस को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है, ऑलरेडी कर चुका है। अब मान लो एक कोई ऐप है या कोई सर्विस है जो आप ऑलरेडी लॉग्ड इन थे और वो अचानक से आपसे लॉगिन मांगने लगे, तो आप वहां पे इस ऐप को शक के घेरे में ले सकते हो और एक आप अपना बना सकते हैं कि हो सकता है ये ऐप आपसे ऐसा ही कुछ लॉगिन करवा के आपके क्रेडेंशियल्स ले लेगा। अगर कोई अचानक से कोई परमिशन पॉपअप होती है जो कि कोई ऐप नेम नहीं देती, डायरेक्ट परमिशन पॉपअप होती है, वहां पे आपको डिनाई करना है या फिर आपको उसको एक्सेप्ट नहीं करना है, अलाउ नहीं करना है। कोई एक परमिशन है जो मान लो कोई ऐसे ऐप का परमिशन आपसे पूछा जा रहा है जो ऐप को उस चीज़ की परमिशन की जरूरत ही ना हो। जैसे एग्जांपल में कोई कैलकुलेटर ऐप है और वो आपसे जी पी एस की परमिशन क्यों मांगेगा, कैलकुलेटर ऐप से कैमरा की परमिशन क्यों मांगेगा। ऐसे अगर परमिशन आपसे मांगे जा रहे हैं तो बिल्कुल आप उसको एक्सेप्ट ना कीजिए। उसको कभी भी जो है एक्सेप्ट करना बहुत बड़ी गलती आपके लिए हो सकती है, आपका पूरा फोन जो है अटैकर के कंट्रोल में जा सकता है। हो सकता है कुछ आपको जब ऐप कोई ऐसी लॉन्च हो ऐप या कोई ऐप लॉन्च कर रहे हो तो वहां पे कोई टाइपिंग मिस्टेक्स हो या फिर यूजर इंटरफेस में, जैसे मान लो फेसबुक है तो वहां पे जैसे आपको फेसबुक का फिशिंग पेज लॉगिन पेज आए तो वहां पे हो सकता है फेसबुक का फेसबुक सही से लिखा नहीं आ रहा हो, फेसबुक का एफ छोटा और ऐसे अजीब टाइप से मतलब लिखा हो, थोड़ा टेक्स्ट अलाइंड नहीं हो, ऊपर नीचे करके हो, थोड़ा अजीब सा अटपटा लगे, तो आप समझ जाइए कि वो ऐप डेंजरस हो सकती है और वो जो सामने आपको दिख रहा है वो इस वल्नरेबिलिटी से अफेक्टेड हो सकती है। कोई अगर बटन या लिंक कोई अच्छे से काम नहीं कर रहा है, क्लिक कर रहे हैं फिर भी वो काम नहीं कर रहा है, बार बार क्लिक कर रहे हैं फिर भी काम नहीं कर रहा, अजीब कर रहे हैं, कुछ करा रहा है, कुछ कर रहे हैं, कुछ करा रहा है कुछ, तो ये आप समझ सकते हैं कि हो सकता है ये बग जो है उसको अफेक्ट कर चुका है। बैक बटन क्लिक कर रहे हैं, आपसे बैक बटन पे वो क्लिक कुछ काम नहीं कर रहा, हो सकता है ऐसा हो सकता है। या फिर अब इसका एक सॉल्यूशन ये हो सकता है टेम्पोररी कि आप बैकग्राउंड से जितने भी ऐप्स है उसको हमेशा क्लीन करके रखें, ठीक है। और उसके बाद अगर आप थोड़े से टेक्निकल बंदे हैं तो आप अपने फ़ोन को यू एस बी से कनेक्ट करके यू एस बी डिबगिंग ऑन करके आप एक कमांड चला सकते हैं यहाँ पे, और वो कमांड जो है इसके काफ़ी ज़्यादा आपको डिटेल्स दे देगा, A D B shell dump sys activity activities, ये आपको कमांड चलाने हैं। और ये कमांड चलाने के बाद जैसे ही आप एंटर मारेंगे तो आपके पास जितने भी विजुअल स्क्रीन्स होंगे, जितने भी विजुअल स्क्रीन्स और क्या वो कर रहे हैं एक्चुअली में, क्या वो बैकग्राउंड प्रोसेस उनका क्या क्या चल रहा है, किस किस प्रोसेस में इन्वॉल्व है, वो सबकी लिस्ट शो कर देगा और आपको वहां से कुछ आइडिया लग जाएगा। हालांकि ये कुछ टेक्निकल चीज़ है, अगर आपको आती है तो ही करें, ना आती है तो ना करें, बट उससे ज़्यादा बचने की चीज़ें मैंने ऑलरेडी बता दी हैं कि आप कोई भी परमिशन आपको अगर कोई ऐप मांग रहा है, कुछ कर रहा है, तो उसको ध्यान से देखें, समझें, पढ़ें, देखें कि वही ऐप है या कोई और है। अचानक से कोई लॉगिन मांग रहा है तो उसको ना दें, फेक लॉगिन स्क्रीन से बचें। कोई भी एंड्रॉयड का ऐप आप ए पी के फाइल अगर डाउनलोड करते हैं तो उसको ट्रस्टेड सोर्स से करें, नहीं तो नहीं करें बिल्कुल भी। जिसमें थोड़ा भी शक है वो ना करें। प्ले स्टोर से भी कोई भी फालतू के ऐप्स मत इंस्टॉल कर ले। बहुत सारे ऐप्स, बहुत सारे गेम्स गेम्स के ऐप होते हैं, फ्री में आ, कुछ कुछ क्रेडिट्स देने वाले ऐप्स होते हैं, फ्री में कुछ कुछ आपको प्रोवाइड करते हैं, वो सब ना करें बिल्कुल भी। इससे आप अपने आप को सेफ और सुरक्षित रख सकते हैं। फर्दर कि अनटिल एंड अनलेस कि आपको एक पैच मिल जाए गूगल की तरफ से, जो मैं कि नेक्स्ट सिक्योरिटी पैच में गूगल इसको ठीक कर देगी, क्योंकि ये बग एंड्रॉयड के ओ एस में ही है। ये अगर एंड्रॉयड का ओ एस जब तक पैच नहीं आता तब तक आपको ठीक नहीं किया जा सकता है। तो I hope so कि गूगल अपने नेक्स्ट अपडेट में इसको जल्द ही पैच करेगी और ऐसे प्ले स्टोर से ऐप्स को रिमूव करेगी जो ड्रॉपर ऐप्स कहलाते हैं। I hope कि गाइज आपको strandhogg vulnerability के बारे में पूरी डिटेल मिल गई होगी कि किस तरीके से काम करता है, किस तरीके से आपको इफेक्ट कर सकता है, किस तरीके से आप इसको बचने का उपाय कर सकते हैं, और आपको मैंने कुछ जो आपको जानकारी दी उससे आप अपने आप को सेफ रख सकते हैं। सो गाइस इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope video अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पर नया तो सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। आपका कोई सवाल और सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में बताइए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।